दोस्तों उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। Crypto YouTube channel trade for profit में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त निज़ाम, एक नए वीडियो के साथ हाजिर हूं। cryptocurrency मार्केट और bitcoin से रिलेटेड बात करेंगे। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है, स्टार्ट टू एंड तक देखिएगा ज़रूर। तो चलो दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू। दोस्तों कॉइन मार्केट कैप पर bitcoin के डेटा को हमने ओपन किया हुआ है। यहाँ पर हम देख सकते हैं नंबर वन रैंक पर ट्रेड करता है, सबको मालूम है। 64,800 के आसपास इसका प्राइस चल रहा है। प्राइस में थोड़ा सा ऊपर के साइड तेज़ी देखने को मिल रही है। यहाँ पर अगर इसके मार्केट कैप की बात करोगे तो एक ह्यूज मार्केट कैप है, इसी वजह से इसकी रैंक नंबर वन है cryptocurrency मार्केट में। 11% डाउन है वॉल्यूम के अनुसार 24 आवर्स में। उसके अलावा यहाँ पर अगर हम इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई देखेंगे तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये है लगभग इसकी सर्कुलेटिंग सप्लाई, जो कि एक करोड़ अट्ठासी लाख बहत्तर हज़ार पाँच सौ पचास BTC के आसपास से। मैक्सिमम सप्लाई भी इसकी थोड़ी ही है, ज़्यादा नहीं है, दो करोड़ दस लाख के आसपास है। ठीक है, यहाँ से अगर हम इसके चार्ट को देखते हैं मैक्सिमाइज करके, यानी कि पूरे चार्ट को यहाँ पर ओपन करते हैं, तो हम देख सकते हैं कि यहाँ पर प्राइस में हमें एक इस तरह से एक अप ट्रेंड दिख रहा है लॉन्ग टर्म में। ठीक है, लॉन्ग टर्म में यानी कि एक मंथली चार्ट बोला जा सकता है इसको, कि एक मंथ की एक कैंडल होगी इसमें, तो ये लॉन्ग टर्म में हमें ऊपर ज़्यादा दिख रहा है। लेकिन ये लॉन्ग टर्म उनके लिए होता है जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर होते हैं, जो कि 10 साल, 5 साल, 15 साल, 20 साल के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो उनको इस तरीके के ये जो ऊपर अप साइड और डाउन साइड मूवमेंट आते हैं उससे उनको कोई मतलब नहीं होता। उनका जो विजन होता है वो आगे के लिए होता है। ठीक है, यहाँ पर अगर हम इसको अप ट्रेंड, तो अभी अभी तो हम ये अगर इसको लॉन्ग टर्म में देखेंगे तो bitcoin एक अप ट्रेंड में है, लेकिन इसी लॉन्ग टर्म अप ट्रेंड में अगर इस तरह से हम देखेंगे तो ये एक हाइप लगता है, उसके बाद प्राइस डाउन आता है, फिर एक अपसाइड मूवमेंट होता है, फिर प्राइस डाउन आता है, फिर एक अपसाइड मूवमेंट होता है। तो क्या यहाँ से अब हम डाउन मूवमेंट की तरफ आ गए हैं? देखो एक चीज़ यहाँ पर ये समझ लो कि जो cryptocurrency में नए लोग हैं, जो डॉज कॉइन के परफॉर्मेंस को देखकर मार्केट में इंटर हुए हैं, और काफ़ी लोग इस साल 2021 में और 2020 में इंटर हुए हैं मार्केट में, cryptocurrency मार्केट में, और वो उनको ये चीज़ों का पता नहीं है। उनको तो ये समझ में आ रहा है कि बस एक चीज़ है जो ऊपर चलती चली जा रही है, आगे आगे जाती रहेगी। लेकिन ऐसा मेरे भाई नहीं होता है। मार्केट में कुछ टाइम अप ट्रेंड होता है और मार्केट में कुछ टाइम डाउन ट्रेंड होता है। मार्केट की अपनी एक हिस्ट्री होती है, जैसे कि cryptocurrency के bitcoin की अगर हम बात करेंगे तो bitcoin का जो प्राइस चार्ट है उसकी अपनी एक हिस्ट्री है। तो थंबनेल पर जो मैंने आपको <clears throat> डंप सून लिखा है तो उसके जस्ट नीचे आपने देखा होगा कि इफ़ मार्केट रिपीट हिस्ट्री, यानी कि अपनी मार्केट ने अगर अपनी हिस्ट्री को रिपीट किया तो हम एक ट्रेंड रिवर्सल के बहुत करीब हैं।
ठीक है, कैसे हैं उसको समझेंगे ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम के चार्ट पर। लेकिन होता यह है मेरे भाई कि जब इस तरीके की लॉजिक वाली अपडेट आप तक पहुंचाओ तो इसको लोग ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि चार्ट को देखना जो cryptocurrency में नए लोग हैं जो चार्ट को नहीं समझते हैं वो पसंद नहीं करते हैं। वो तो ये सिर्फ बोलते हैं मैनुअली बता दो कि क्या होगा, लेकिन ये चीज़ गलत है। अगर आप यहाँ पर काम कर रहे हो तो आपको चार्ट का भी समझ में आना ज़रूरी है। आपको समझ में नहीं आता है, आप उसको देखते रहो। कुछ वक्त बाद कुछ कुदरती कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि वो चीज़ें आपको समझ में आने लगती हैं। एक बच्चा अगर दुनिया में पैदा होता है तो वो बोलना नहीं जानता है। अगर कहीं फॉरेन कंट्री में पैदा होता है तो उसके सामने इंग्लिश लैंग्वेज बोली जाती है तो वो इंग्लिश बोलने लगता है। इंडिया में पैदा होता है तो उसके सामने हिंदी लैंग्वेज बोली जाती है तो वो हिंदी बोलने लगता है। ये सामान्य सी प्रकृति होती है इंसान की। तो यहाँ पर मेरा कहने का मतलब यही है कि चार्ट को आपको समझ में कुछ नहीं आता है, लेकिन आप उसको बोर समझ के छोड़ दोगे तो आपको मार्केट भी समझ में नहीं आएगी। हमेशा आप दूसरे के अपडेट के लिए बैठे रहोगे कि क्या क्या होना है क्या नहीं होना है, तो आप अपने से कुछ नहीं समझ पाओगे। चार्ट आप देखो, चार्ट में सिंपल से एक चीज़ होती है, यहाँ से एक अपसाइड मूवमेंट दिखाई पड़ता है, डाउन साइड मूवमेंट दिखाई पड़ता है। इसी अपसाइड मूवमेंट में छोटे-छोटे डाउन साइड अपसाइड मूवमेंट होते हैं, इस तरीके की चीज़ें होती हैं। चार्ट अपनी एक हिस्ट्री बनाता है, हिस्ट्री बनाता है तो वही हिस्ट्री आगे रिपीट होती है। तो बस वही हिस्ट्री के आधार पर हम आसानी के साथ टेक्निकल एनालिसिस कर सकते हैं किसी भी cryptocurrency, फॉरेक्स या स्टॉक मार्केट के। तो चलो दोस्तों, ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम पर समझते हैं कि क्या है ये इंपॉर्टेंट अपडेट और क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि क्या हम एक, देखो यहाँ पर मैं ये बोल रहा हूँ कि क्या हम एक ट्रेंड Revarsal के करीब पहुँच रहे हैं। अगर ऐसा होता है, bitcoin अपनी प्राइस चार्ट की जो हिस्ट्री है उसको अगर दोहराता है तो क्या ऐसा पॉसिबल हो सकता है। लॉजिक के साथ बात करूंगा क्योंकि आप सब जानते हो कि मैं हवा में बात बिल्कुल नहीं करता हूं। तो अब चलते हैं ट्रेडिंग व्यू डॉट कॉम के bitcoin price चार्ट पर। तो दोस्तों यहाँ पर हम आ गए BTC USD के चार्ट पर। वीकली चार्ट है, पूरा होल सोल यहाँ पर डेटा मैंने आपके सामने ओपन कर दिया है प्राइस चार्ट का। वीडियो हमारे अच्छे लगते हों तो लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से शेयर करें। जो लोग नए हैं, पहली बार देख रहे हैं वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन को तो ज़रूर ऑन करें, उससे हमेशा हमारी जो भी अपडेट्स होती है वो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहती है। अब यहाँ पर देखो वीडियो को करते हैं एनालिसिस इसका शुरू, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम देखते हैं तो प्राइस में हमें उसी तरीके का एक चार्ट देखने को मिल रहा है जो चार्ट अभी हमने कॉइन मार्केट कैप पर देखा है। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे कुछ लेवल्स को लगाकर तो आपको बहुत अच्छे समझ में आएगा कि मैं यहाँ पर क्या आपको कहने की और क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो bitcoin में हॉल्विंग होती है, ठीक है। हॉल्विंग के जैसे ही हॉल्विंग स्टार्ट होती है तो bitcoin के प्राइस में थोड़ी सी तेज़ी आना स्टार्ट हो जाती है। हॉल्विंग काफ़ी लोग ये नहीं समझते हैं, तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ कि हॉल्विंग में जो bitcoin के माइनर्स होते हैं उनको जो रिवार्ड्स मिलते हैं माइनिंग करने पर bitcoin के, तो वो घटते जाते हैं। जैसे 2012 में जो माइनिंग का जो रिवॉर्ड था, 2016 में जब माइन दोबारा से हॉल्विंग हुई तो उसका रिवार्ड घटा। 2016 के बाद 2020 में जो रिवार्ड हुआ वो कम हुआ। अब 2024 में, मई 2024 में नेक्स्ट हॉल्विंग होनी है। तो जब भी हॉल्विंग होती है तो इसके प्राइस में एक तेज़ी देखने को मिलती है, मार्केट में एक बुल रन देखने को मिलता है। जब bitcoin ऊपर भागता है तो साथ साथ ऑल्ट कॉइन्स भी ऊपर रैली करना स्टार्ट कर देते हैं। अब यहाँ पर सिंपल सा ये हो गई, आपको समझ में आ गया कि हॉल्विंग क्या होती है। अब यहाँ पर जब जब हॉल्विंग हुई है, प्राइस ने एक टॉप लगाया है, टॉप लगाने के बाद प्राइस गिरा है। यहाँ पर देखो, मैं बार बार यही बोलता हूँ कि चार्ट अपनी प्रीवियस हिस्ट्री को दोहराता है। जो प्रीवियस हिस्ट्री होती है, पिछला जो उसका पास्ट होता है हिस्ट्री, उसको दोहराता है नेक्स्ट आगे, ठीक है। अब यहाँ पर हम उस पर बात करेंगे, कुछ लेवल्स को लगाएंगे, उसके बाद आपको समझाने की कोशिश करेंगे कि कैसे क्या मैं यहाँ पर मैंने बताने की कोशिश की है। तो यहाँ पर हम लेवल्स को लगा लेते हैं। अब यहाँ पर दोस्तों मैंने लेवल्स को लगा लिया है। अब यहाँ से मैं अगर बात करूँगा, जो मैं ये मेरा अपना एनालिसिस है, तो बाकी सही गलत हो सकता है, आप समझिएगा। देखने के बाद आपको खुद समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर लॉजिक मेरा ठीक था कि नहीं था। तो अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो मार्केट में ये सीधा एक अपट्रेंड दिखाई पड़ रहा है। हमें cryptocurrency की नॉलेज नहीं है, ऐसा हम मान लेते हैं, हमें चार्ट देखना नहीं आता है, लेकिन ये तो देखना आता है ना कि ये लाइन ऊपर जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखा है, दो, दो का मतलब टू इयर्स, यानी मार्केट एक बॉटम से दो साल लगातार ऊपर रही। उसके बाद यहाँ पर क्या लिखा है, वन, और यहाँ पर ये रेड कलर की लाइन लगी हुई है। तो इसका मतलब ये है कि मार्केट एक साल डाउन रही। उसके बाद यहाँ से यहाँ तक क्या लिखा है, तीन, तीन का मतलब थ्री इयर्स, तीन साल मार्केट इस बॉटम से ऊपर रही। उसके बाद यहाँ पर आप देखो क्या लिखा है, वन, तो वन ईयर मार्केट डाउन रही, यहाँ तक डाउन रही, ठीक है। उसके बाद ये एक अप ट्रेंड की लाइन ऊपर जा रही है, जो कि अभी 2020, 2020 और 2018 से ये मार्केट ऊपर है। मेरे हिसाब से 2018 से ऊपर है। क्यों ऊपर है, यहाँ पर मैं ये भी बता देता हूँ कि अगर आप इस लो को देखोगे और इस लो को देखोगे तो ये लो ज़्यादा है और ये लो कम था, ठीक है। यहाँ पर प्राइस था लगभग 3100 के आसपास और यहाँ पर प्राइस था 3800 के आसपास। अब यहाँ से अगर हम देखेंगे तो इस तरह से मार्केट ऊपर हमें जाती दिख रही है। देखो यहाँ पर मेरा वीडियो, यहाँ पर मैं ये नहीं कह रहा हूँ इस वीडियो में कि मार्केट यहाँ से डाउन आएगी। मार्केट में हिस्ट्री एक है मार्केट की जो मार्केट को नीचे ला सकती है। अब यहाँ पर बात समझो कि पिछली हिस्ट्री क्या थी, bitcoin का एक साल का डाउन ट्रेंड था और तीन साल का अप ट्रेंड था। bitcoin का एक साल का डाउन ट्रेंड था और तीन साल का अप ट्रेंड था। अब यहाँ से अगर हम देखेंगे इस लाइन से और इस लाइन को, तो दिसंबर 18 से यहाँ पर ये शो कर रहा है और दिसंबर 2021 तक मैंने ये लाइन को प्लॉट किया है, यानी हम नवंबर में चल रहे हैं और दिसंबर के महीने महीने का यहाँ पर मैंने लाइन को प्लॉट किया हुआ है। तो अगर हम देखेंगे तो हमें क्या समझ में आ रहा है कि तीन साल ये लगभग ये एरिए को तीन साल हो गए, मतलब मार्केट इस पॉइंट से लगातार तीन साल से हमें अप ट्रेंड दिखा रही है। एक साल का डाउन ट्रेंड, तीन साल का अप ट्रेंड, एक साल का डाउन ट्रेंड, दो साल का अप ट्रेंड। अब यहाँ पर देखो दूसरा लॉजिक मेरा क्या है, अगर यहाँ पर पहला जो अप ट्रेंड आया था वो दो साल के लिए आया था, उसके बाद जो दूसरा अप ट्रेंड आया वो तीन साल के लिए आया था और बीच में जो था वो एक साल का डाउन ट्रेंड था। तो यहाँ पर ये हो गया। अब ये एक साल का डाउन ट्रेंड इसने इसको इस तरह से बिल्कुल अच्छे से उसी हिस्ट्री को रिपीट किया। एक साल का डाउन ट्रेंड यहाँ पे था और एक साल का डाउन ट्रेंड यहाँ पर था, तो यानी कि यहाँ पर दो साल का डाउन अप ट्रेंड था और यहाँ पर तीन साल का हुआ। तो मे भी ये भी हो सकता है कि यहाँ पर तीन साल की जगह चार साल हो जाए, क्योंकि देखो पिछला जो था वो दो साल का था, उसके बाद तीन साल का था अप ट्रेंड, तीसरा अप ट्रेंड चार साल का भी हो सकता है, या ये भी हो सकता है कि तीन साल का ही रहे। अगर तीन साल का ही रहता है तो हमें यहाँ से मार्केट में फिर एक ट्रेंड Revarsal देखने को मिलेगा। लेकिन ये ट्रेंड Revarsal उतना ज़्यादा नहीं होता है। अगर आप देखोगे यहाँ पर चार्ट पर तो उतना ज़्यादा बड़ा ट्रेंड Revarsal नहीं दिखेगा। लेकिन अगर फिर भी हम मेजरमेंट इसको करते हैं तो मैंने कल इसको मेजर करके देखा था तो लगभग 80 टू 85 परसेंट एक एक साल का डाउन ट्रेंड है। अगर यहाँ से हम आपको दिखा देते हैं इस पॉइंट से, ठीक है, इस पॉइंट से यहाँ पर रफली मैं ये लगा रहा हूँ तो आपको उससे एक अंदाज़ा मिल जाएगा। तो अगर हम देखेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लगभग 89 परसेंट अप्रॉक्स लगभग, ठीक है, यहाँ पर डाउन ट्रेंड था। उसके बाद अगर हम यहाँ पर दूसरा यहाँ पर क्लिक करेंगे, इसको देखेंगे तो यहाँ से भी लगभग 85 परसेंट या 84 परसेंट ये देख सकते हैं कि ये 85 परसेंट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। ये देख सकते हैं 85 परसेंट, यानी यहाँ पर जितना करेक्शन हुआ उतना ही करेक्शन यहाँ पर हुआ। ये अगर इस तरीके का अपट्रेंड में इसको क्या बोलोगे, इसको ये डाउनवर्ड मूवमेंट नहीं बोलोगे, इसको एक करेक्शन बोलोगे। मार्केट ने एक अप ट्रेंड दिखाया, उसके बाद मार्केट ने करेक्शन दिखाया, फिर मार्केट ऊपर गई, फिर मार्केट ने करेक्शन दिखाया, फिर मार्केट ऊपर गई तीन साल के लिए, तो क्या मार्केट फिर करेक्शन कर सकती है? अब यहाँ पर बात आती है कि देखो अभी तो प्राइस सिक्सटी फोर थाउजेंड और सिक्सटी नाइन थाउजेंड तक लगभग जा चुका है, ऑल टाइम हाई बना चुका है। तो हो सकता है सिक्सटी नाइन थाउजेंड को ब्रेक करे, सेवेंटी फाइव थाउजेंड तक चला जाए, वन लाख यूएस डॉलर तक चला जाए या वन लाख यूएस डॉलर से भी ज़्यादा चला जाए। अब यहाँ पर हमें एक टॉप का इंतज़ार करना है, ठीक है। अभी यहाँ पर पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर मैं किसी को पैनिक नहीं कर रहा हूँ। यहाँ पर देखो जो चीज़ ऊपर जा सकती है वो चीज़ नीचे भी आ सकती है, दोनों ही तरीके की चीज़ें होती हैं। तो हमें सिक्के का दूसरा पहलू भी देखना चाहिए। यहाँ पर पैनिक करना मकसद नहीं है मेरा किसी को, मार्केट का सिनेरियो दिखाना मेरा मकसद है, मार्केट का ट्रेडिंग किस तरह से करनी है ये मेरा समझाना आपको मकसद है। आप सिंपल समझो, अगर मान लो मैं एक लाख यूएस डॉलर यानी सेवेंटी फाइव थाउजेंड या एक लाख या डेढ़ लाख या सवा लाख, जो भी यहाँ पर हाई लगता है, उसके बाद मार्केट में करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है। देखो यहाँ पर जब ये 2012 में जो हॉविंग हाल्विंग हुई थी तो इस तरह से प्राइस ऊपर गया था, एक टॉप को लगाया था और वहाँ से 80 परसेंट डाउन आया था। फिर मार्केट में 2016 को हाल्विंग हुई, फिर मार्केट ने एक टॉप लगाया जिसमें कि लगभग बीस हज़ार यूएस डॉलर का टॉप लगाया। फिर वहाँ वहाँ से मार्केट गिरी कहाँ तक? 3100 तक, ठीक है। अब यहाँ से अगर मार्केट मान लो हम देखते हैं कि एक लाख, यहाँ पर मोटा मोटा रखते हैं कि एक लाख यूएस डॉलर, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि लगभग एक लाख यूएस डॉलर होगा। ये देखो यहाँ पर बिल्कुल एग्जैक्ट फिगर ये नहीं आएगा, थोड़ा सा ज़्यादा है। अब इस वाइट कलर की लाइन जहाँ पर मैंने एक लाख यानी वन लाख यूएस डॉलर का लाइन लगाई है, अगर यहाँ तक प्राइस जाता है और वहाँ से 80 परसेंट एट्टी फाइव परसेंट डाउन आता है तो हम कहाँ तक आ सकते हैं? तो हम देखेंगे तो मुझे ऐसा लग रहा है कि हम पिछले ऑल टाइम हाई तक आ सकते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पर 81 परसेंट ही लिया है। अगर यहाँ पर देखोगे तो इस तरीके की, देखो मैं एक लाइन को यहाँ पर प्लॉट करके आपको दिखाता हूँ। ये देखो, ये पिछला ऑल टाइम हाई हमने यहाँ पर पकड़ लिया, ये थोड़ा सा ऊपर नीचे, ये देखो ये हमने ऑल टाइम हाई पकड़ लिया। अब यहाँ से आप समझिएगा बात को कि एक लाख यूएस डॉलर तक हम जाते हैं, पहले तो हम ऊपर जाएंगे, टॉप लगाएंगे, उसके बाद नीचे अगर गिरते हैं 80 परसेंट जो कि bitcoin की हिस्ट्री है, और ये हम देख सकते हैं ये हम आ गए बिल्कुल एग्जैक्ट उसी लाइन तक। तो देखो यही हिस्ट्री होती है पास्ट की हिस्ट्री कि हमें इसको समझना बहुत ज़रूरी होता है। लेकिन ये बिल्कुल सडन गिरावट नहीं होगी, ये होगी एक साल के अंदर। यानी कि यहाँ पर अगर मान लो इस साल दिसंबर 2021 से मार्केट डंप डाउन आना शुरू होती है तो 2022 दिसंबर तक मार्केट यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो ये देखो ऐसे रफली फिगर हम लगा लेते हैं, तो ये देखो इतने एक फेज़ में मार्केट डाउन आ सकती है। और उसके बाद जब पुल बैक लगाएगी तो फिर धीरे धीरे देखो 2022 के बाद 2024 को नेक्स्ट हॉल्विंग होनी है। हॉल्विंग से एक दो साल पहले प्राइस ऊपर जाना स्टार्ट हो जाता है धीरे धीरे, वहाँ पर बड़े वेल्स एंटर होना शुरू हो जाते हैं। ये देखो यहाँ पर 2018 में, मतलब 2018 का जब लास्ट था तो 2019 के शुरू से यहाँ पर मार्केट में धीरे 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 स्टार्टिंग शुरू हो गई थी मार्केट ऊपर जाने की। वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो गया मेरे भाई, लेकिन जब भी मैं लॉजिक के साथ कोई चीज़ बताता हूँ तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है। अब यहाँ पर देखो 2016 में हॉल्विंग हुई, लेकिन 2015 जनवरी 2015 से मार्केट ऊपर जाना स्टार्ट हो गई। तो यानी जाहिर सी बात है यहाँ पर पूरा 2022 हमारे लिए हो सकता है मे भी अगर यहाँ पर तीन साल वाली हिस्ट्री दोहराती है bitcoin अपने प्राइस को तो एक साल डाउन रहेगी, उसके बाद मार्केट ऊपर जा सकती है। और अगर यहाँ पर जिस तरीके से पीछे ने मतलब पहला अप ट्रेंड दो साल का था, दूसरा अप ट्रेंड तीन साल का था, तीसरा अप ट्रेंड ये बोला जाएगा तो कहीं अगर चार साल का होगा तो 2022 तक मार्केट ऊपर जाती दिखाई पड़ सकती है। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखना मेरे भाई, दिसंबर के महीने में मैंने यहाँ पर देखा है काफ़ी बार जब भी हॉल्विंग हुई है उसके बाद एक टॉप लगा है और तीन साल का जब वो पूरा हो गया तो देखो कितनी बड़ी एक कैंडल यहाँ पर बनी और मार्केट उसके बाद एक साल लगातार नीचे आई है। उसी तरीके से पिछले हॉल्विंग के बाद देखोगे तो एक अच्छी खासी बड़ी कैंडल, उसके बाद धीरे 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 मार्केट नीचे आई है। तो ये चीज़ों का ध्यान रखना और यहाँ पर नज़र बना के रखना, और बाकी मैं हूँ ही जब भी ऐसा कुछ मामला होगा। अभी तक तो देखो नवंबर का महीना ये बोला जाता है कि बिल्कुल bitcoin के लिए, बाकी cryptocurrency के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, काफ़ी ज़्यादा मार्केट को ऊपर ले आता है। तो उम्मीद ऐसे ही है कि इस नवंबर के महीने में या इसके दिसंबर के फर्स्ट वीक तक या सेकेंड वीक तक मार्केट थोड़ा सा ऊपर जाएगी, उसके बाद मार्केट फिर नीचे गिरना शुरू हो गया। अब यहाँ पर अगर इस कैंडल का हम डेट देखेंगे तो ये कैंडल की डेट हो जाती है 18 दिसंबर 17, यानी 18 दिसंबर 17 की जो कैंडल बनी थी वीकली, उससे मार्केट डाउन आना शुरू हुई थी। तो मेरे भाई अभी घबराने की ज़रूरत नहीं है, अभी महीना सवा महीना पूरा बाकी है मार्केट को ऊपर जाने में। तो थोड़ा सा यहाँ पर देखते हैं और बस ये चीज़ें समझना ज़रूरी होता है, हमारे माइंड मेकअप होता है पहले से इन सब चीज़ों के लिए। तो दुश्मन को हमारे पर वार करने आ रहा होता है, हमें पहले से मालूम होता है, सिंपल शब्दों में बता रहा हूँ। तो हम उसके प्रोडक्शन के लिए उसकी भी धुलाई कर सकते हैं अच्छे से, क्योंकि हमें पहले से मालूम है। और अचानक से वो दुश्मन अगर आ जाता है, हमें मालूम ही कुछ नहीं होता, तो हमारी तैयारी ही नहीं होती है, मार खा जाते हैं। ठीक है, सिंपल है। इस वीडियो को यहीं पर वाइंड अप करता हूँ। बोलते बोलते मैं भी थक गया हूँ और उम्मीद करूँगा कि ये वीडियो काफ़ी यूनिक सा हुआ होगा आप लोगों के लिए। और जो लोग नए हैं cryptocurrency में, काफ़ी ज़्यादा नए हैं, उनको तो बिल्कुल समझ में आ गई होगी मार्केट का सिनेरियो कैसे क्या होता है। समझो मेरे भाई, चार्ट पर थोड़ा सा ध्यान दो और फंडामेंटल के साथ साथ टेक्निकल एनालिसिस आना बहुत ज़रूरी है। इस उद्देश्य के साथ कि मैं आपको सफल हो रहा हूँ धीरे धीरे आपको मोटिवेशन देने के लिए और साथ साथ आपको ट्रेडिंग सिखाने के लिए। इस वीडियो पर यहीं पर वाइंड अप करता हूँ। नेक्स्ट अपडेट में मिलता हूँ किसी यूनिक कंटेंट के साथ। फिर जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।